बिस्मिल्ला रख्मान रहीम अस्सालाम उलेकुम फ्रेंड सारास विलोग में वेलकम है आपको दिल के कहराईयों से उमीद करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे माशाला से तो आज हम आपके लिए मीठा लेके हैं जो जट बड़ से तयार हो जाता है पांच मिनट में औ और मौसलम् से बहुत अच्छा है तो हमने सूचा याप लिए डिए डिके आते कुली रेसीपी लेकिया काूँ सब पंचा शचए हैं तो जाया के इब चाहरे चाहरे है मेठा बना रहें हैंडों कहता जाया जाया कि तो पंची कर strikingना रख और लिए हमें एक पाँर ले लेना है हमें एक कप दूछ चाहिए होका जितनी हमें जबर होगी हम उतना उसको यूज का लेंगे büy hect pub हमें फट servants चाहिए होगी अगर आप जजादः भी डाल सकते हैं अगर जादः मीठा पसंद करएंडे तो जादः अबी टाल सकते हैं ये आपके उपर है और अलाची दाने या अलाची पॉडर भी इस्वाद कर सकते हैं और ये हमने बदाम ले जए नहीं हम अससे क्रश कर लिये हैं वह हम दास टेज के लिए आड़ करेंगें तो चलिए हम रेसेपी स्टार्ट करते हैं इसमे दर्फमान रही तुझी दोस्तों हमने एक्सासपन हलकी आंज पर रख लिया उसमें हम सबसे पहले दूछ शामिल करते हैं रख जाएगा तो हम इसमें फिर शामिल करते हैं ब्रेट ये जो पीसिस से इंखम शामिल करते हैं जिसमेरा पान रही है हमने अच्छे से इनको डिप कर दिया हम इसको एक मिनट के लिए इस तरह से पकाएंगे जब वाइल्स पाने शुरू हो जाएंगे बबल्स बनना शुरू हो जाएंगे तब हम इसमें चीनी जो है वो शा हम रही है अच्छे सम इसको मिक्स करने आन ज्यादा तेज़ भी करने हैं आपने हलकी रखनी है तो जी दोस्तों ये देखिए हमने इसको एक मिनट लिए जब चीनी इसकी मेल्ट हो जाएगी इसमें तो तब हम इसमें दो चमंच घी के डेशी की भी आप शामिल कर सकते हैं और वैसे त्स Tisoda ऑगा कर सकते हैं चीक है रिजक जो है उसको जाया नहीं करना चाहिए और कुछ भी बज़ई कोई भी साथ हो पटशए से aT to cost में ला अचंश करने की बजाए आप इस तरह से इंको बना लें तो इससे क्या होता है कि जब सक जो है उसकी भी हुर्मती नहीं होती है और अल्लाथ आपके रिज़क में इसाफा करते हैं इस पज़ा से यह मैं अक्सर बनाती हूं मेरे अपूची को बहुत पसंद है वह अक्सर फरमाश करके मुझसे बीठा क्योंकि यह मिंटों में तयार हो जाता है बहुत आसान है बच्चे बहुत पसंद करते हैं शौक सिखाते हैं तो जी दोस्तों यह देखें सारी प्रेड अच्छे से गुल चुकी है माशालला से यह देखें अब हम इसमें क्या करेंगे जो घी है उसको उसको अब अब इसको पकाएंगे यह बिलकुल खोए की तरह बन जाता है जैसे आप लाइक फीर नी खा रहें इस तरह से बन जाता है बहुत मज़ेका होता है अब इसको एक मिनट पे लिए पकाएंगे जैसे गी चूपना शूब हो जाएगा तो मतलब आपकी यह रेसिपे तयार है तो यह देखें दोस्तों यह हमारा जो है वो ब्रैट का हलबा शेला से तियार हो चुक है यह तकि यह से अलग हो गया अब हम इसको डिशॉप करते हैं चैदिए इसमें दूपना है अब हम जो में बदान थे उनकम इस पे सप्रेट कर देंगे इसमें रहीं तो यह देखें अब हमें और हमेंचे उनका जो है तयार हो गया। मिझा प्रेट का मिठा है जड़े नहीं हो गया ज 컨텐 понял पर इसका उनकर होगे कमेंस की और आपकी फीडबेक ही बहुत जरूरत होती है और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा था कि आपको टाइम पर वीडियो जो है वो मिल सके और जो न्यू वीवर्स है चाहे तो वो सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक शेयर एंड कमेंट भी कर सकते हैं उमें